नमस्कार दोस्तों, मेरी गाड़ी यूट्यूब चैनल में आप सभी का स्वागत है। तो साथियों, आज हम आपको इस वीडियो के माध्यम से आपके साथ यह जानकारी शेयर करने वाले हैं कि आप किस प्रकार SBI पेंशन लोन योजना के तहत SBI बैंक से एक ही दिन के अंदर 14 लाख रुपए तक का लोन किस प्रकार ले सकते हैं, इसके लिए क्या टर्म एंड कंडीशन है और आपको यह लोन किस प्रकार मिलेगा और यहाँ पे आपको कितने रुपए ब्याज की जो दर है वो लगने वाली है, यहाँ से आपको कंप्लीट जानकारी मिलने वाली है। तो साथियों, आप वीडियो को स्किप न करते हुए वीडियो के लास्ट तक बने रहना और यदि आप चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो प्लीज़ आप हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करें ताकि नेक्स्ट आने वाली वीडियो आपको नोटिफिकेशन के द्वारा बड़ी आसानी से मिल सके। और यहाँ पे आपको व्हीकल और व्हीकल के लोन से रिलेटेड या फिर बैंकिंग से रिलेटेड ही जानकारी आपको इस चैनल के द्वारा अपडेटेड जानकारी मिलती रहती है, तो इसके लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। तो साथियों, अब हम ज़्यादा समय ख़राब न करते हुए वीडियो की शुरुआत कर लेते हैं। इसके लिए हम सबसे पहले टर्म एंड कंडीशन की बात करते हैं कि किन लोगों को यहाँ से SBI पेंशन लोन योजना के तहत यहाँ से लोन मिलेगा। तो सबसे पहली जो कंडीशन है वह यही है कि यहाँ पे आप केंद्र और राज्य सरकार के सरकारी रिटायरमेंट कर्मचारी होने चाहिए। हाँ जी साथियों, यदि आप किसी भी निजी कंपनी में काम करते हैं या फिर आप किसी भी निजी फर्म से यदि आप रिटायरमेंट है और वहाँ से यदि आपको पेंशन मिलती है तो आपको इस योजना के तहत लाभ नहीं मिलेगा, क्योंकि इसके लिए जो टर्म एंड कंडीशन है वो यही है कि आप केंद्र और राज्य सरकार के सरकारी रिटायरमेंट कर्मचारी होने चाहिए। इसके साथ साथ यदि आप आर्मी से भी रिटायरमेंट कर्मचारी है तब भी आपको SBI पेंशन लोन योजना के तहत 14 लाख रुपए तक का लोन मिल सकता है। यदि हम आर्मी रिटायरमेंट कर्मचारी की बात करें तो वह ITBP, BSF, CISF और वह असम राइफल, इन सभी में से किसी भी एक कैटेगरी में से वह रिटायरमेंट कर्मचारी हो सकता है। अब हम यदि दूसरी कंडीशन की बात करें तो साथियों, यहाँ पे रिटायरमेंट कर्मचारी की जो उम्र है वो छिहत्तर वर्ष से अधिक नहीं होनी चाहिए, यानी कि यदि आपकी उम्र छिहत्तर वर्ष से ज़्यादा है तो आपको इस योजना के तहत लाभ नहीं मिलेगा। अब हम तीसरी कंडीशन की बात कर लेते हैं। जिस भी बैंक में आपकी सैलरी आती है वह बैंक आपका भारतीय स्टेट बैंक ही होना चाहिए, यानी कि आपकी पेंशन भारतीय स्टेट बैंक के अकाउंट में ही आनी चाहिए। अब हम यहाँ से प्रोसेसिंग फीस की बात कर लेते हैं। रक्षा पेंशन भोगी कैंडिडेट के लिए SBI बैंक से पेंशन लोन योजना के तहत लोन लेने के लिए आपको यहाँ पे जीरो परसेंट प्रोसेसिंग चार्ज देना पड़ता है, यानी कि रक्षा पेंशन भोगी कैंडिडेट के लिए आपको यहाँ पर कोई भी प्रोसेसिंग फीस के रूप में एक्स्ट्रा फीस नहीं देनी पड़ती है। और आपकी जो ईएमआई है वो आपके भारतीय स्टेट बैंक के अकाउंट से ही कट कर ली जाती है, यानी कि आपको जिस भी अकाउंट में आपकी पेंशन आती है उसी बैंक से आपकी जो ईएमआई है वो हर महीने ऑटोमेटिक कट कर ली जाती है।
सबसे बड़ा लाभ आपको इस योजना के तहत यह मिलने वाला है कि यदि आप समय से पहले अपने लोन को क्लोज करवाना चाहते हैं तो आपको मात्र तीन परसेंट एक्स्ट्रा ब्याज ही देना पड़ेगा। तीन परसेंट एक्स्ट्रा पैसा का क्या मतलब है? मान लेते कि आपने चौदह लाख रुपए का लोन लिया और आपने दस लाख रुपए का लोन भर दिया और उसके बाद आपका जो शेष जो पेंडिंग जो प्रिंसिपल है वो चार लाख रुपए रह जाता है। तो अब आप अपने चार लाख रुपए प्रिंसिपल के साथ तीन परसेंट के अकॉर्डिंग आप बारह हज़ार रुपये एक्स्ट्रा पैसा देकर अपने लोन को क्लोज करवा सकते हैं। तो साथियों, यहाँ से आपको जितना भी आपका पेंडिंग प्रिंसिपल बचता है उस पेंडिंग प्रिंसिपल के ऊपर आपको तीन परसेंट एक्स्ट्रा पैसा देकर आप अपने लोन को समय से पहले भी क्लोज करवा सकते हैं। और सबसे बड़ा बेनिफिट आपको यहाँ पे यह भी मिलने वाला है कि इस लोन को करवाने के लिए आपको कोई भी इंश्योरेंस नहीं लेना पड़ता, यानी कि आपको विदाउट इंश्योरेंस के तहत आप SBI पेंशन लोन योजना के तहत लोन ले सकते हैं। अब हम यहाँ पर आपके डॉक्यूमेंट की बात कर लेते हैं कि आपको यहाँ पर किन किन डॉक्यूमेंट की जरूरत पड़ने वाली है। तो साथियों, आपको यहाँ पर ज़्यादा डॉक्यूमेंट देने की ज़रूरत नहीं होती, सिंपल आपको केवाईसी करवानी होती है। इसके लिए आपको आधार कार्ड, आपका पैन कार्ड, आपकी दो पासपोर्ट साइज फ़ोटो और आप जिस भी डिपार्टमेंट से रिटायरमेंट कर्मचारी है उस डिपार्टमेंट की तरफ से आपके पास एक प्रूफ भी होना चाहिए कि मैं इस डिपार्टमेंट की तरफ से रिटायरमेंट कर्मचारी हूँ। तो साथियों, ये सभी डॉक्यूमेंट देकर आप SBI बैंक से मात्र एक दिन के अंदर, एक ही वर्किंग डेज के अंदर आप SBI पेंशन लोन योजना के तहत मैक्सिमम चौदह लाख रुपए का लोन ले सकते हैं। अब हम बात कर लेते हैं कि आपको यहाँ से मिनिमम कितना लोन मिलेगा। तो साथियों, इस योजना के तहत आपको कम से कम पच्चीस हज़ार रुपये का लोन मिलता है और ज़्यादा से ज़्यादा आपको चौदह लाख रुपए तक का लोन मिलता है। तो ज़्यादा जानकारी के लिए आप वीडियो को देखते रहे। अब हम आगे इस वीडियो के लास्ट में आपको बताने वाले हैं कि किस कर्मचारी को किस एज के अकॉर्डिंग आपको कितना लोन यहाँ पे मिलने वाला है। यदि हम इसके ब्याज दर की बात करें तो यहाँ पे आपको तेरह परसेंट सालाना ब्याज दर के ऊपर यह लोन मिलता है, यानी कि आपको तेरह परसेंट सालाना ब्याज यहाँ पे देना होता है। अब यहाँ पे एक और भी टर्म कंडीशन दी हुई है, यदि आपकी सैलरी बीस हज़ार रुपये आती है तो आप यहाँ पे मैक्सिमम से मैक्सिमम आपकी जो किस्त है वो दस हज़ार रुपये की ही आप बनवा सकते हैं, यानी कि आप अपनी पेंशन का पचास परसेंट ही ईएमआई दे सकते हैं। इसके तहत आपकी जो लोन की जो अमाउंट है वो कम और ज़्यादा भी बन सकती है।
हाँ जी साथियों, अब हम आपको यहाँ से बताने वाले हैं कि SBI पेंशन लोन योजना के तहत आपको कितने रुपए का लोन मिलने वाला है।
केंद्र और राज्य सरकार के पेंशनर के लिए यहाँ पे लोन की जो कंडीशन है वो बताई गई है कि आपको कितने रुपए का लोन यहाँ पे मिलेगा। लोन पास होते समय यदि आपकी आयु बहत्तर साल है या फिर उससे यदि आपकी आयु कम है तो आपको अधिकतम जो लोन है उसकी जो राशि है वो आपको चौदह लाख रुपए का लोन यहाँ से मिलेगा और आपको जो लोन चुकाने का जो समय है वो पाँच साल का समय आपको यहाँ पे मिल जाता है। और साथियों, यदि आपकी उम्र बहत्तर साल से लेकर चौहत्तर साल के बीच में है तो आपको यहाँ से इस योजना के तहत बारह लाख रुपए का लोन मिलेगा और आपको यह जो लोन है वो चार साल के अंदर आपने वापस करना है। साथियों, जैसा कि आप इस स्लैब में देख रहे हैं, यदि आपकी उम्र चौहत्तर साल से लेकर छिहत्तर साल के बीच में है तो आपको इस योजना के तहत साढ़े सात लाख रुपए का लोन मिलेगा और आपको यह लोन दो साल के अंदर चुकाना है। तो साथियों, जैसे कि हमने आपको इस वीडियो के माध्यम से आपको पहले भी बताया था कि आपको यहाँ पे लोन लेने की जो मैक्सिमम जो उम्र है वो छिहत्तर साल है, क्योंकि आपको अठहत्तर साल के बाद आपको यह लोन नहीं चुका सकते, यानी कि आपको अठहत्तर साल की उम्र तक ही इस लोन को चुकाना होता है और आपको यह लोन कम से कम दो साल के लिए मिलता है। इसीलिए आपको इस योजना के तहत SBI पेंशन लोन योजना के तहत लोन लेने के लिए आपकी जो उम्र है वो छिहत्तर वर्ष मैक्सिमम होनी चाहिए। इससे ज़्यादा उम्र होने पर आपको इस योजना के तहत लाभ नहीं मिलेगा। अब हम डिफेंस के पेंशनर के लिए बात कर लेते हैं कि वहाँ पे उनको कितने रुपए का लोन मिलने वाला है। साथियों, यदि आपकी उम्र छप्पन वर्ष से कम है तो आपको यहाँ से चौदह लाख रुपए का लोन मिलने वाला है और आपको यह जो लोन है वो सात साल के लिए मिलेगा। और यदि आप आर्मी के रिटायरमेंट कर्मचारी हैं और आपकी उम्र छप्पन वर्ष से लेकर बहत्तर वर्ष के बीच में है तो आपको यहाँ से चौदह लाख रुपए का लोन पाँच साल के लिए मिलने वाला है। और यदि आपकी उम्र बहत्तर साल से लेकर चौहत्तर साल के बीच में है तो आपको यहाँ से बारह लाख रुपए का लोन मिलेगा और आपको यह जो लोन की जो राशि है वो चार साल के लिए मिलने वाली है, यानी कि आपको चार साल के अंदर इस लोन को चुकाना है। यहाँ पे जो कंडीशन है वो सबसे बड़ी कंडीशन यही है कि आपको यह जो लोन है आपकी एज के अकॉर्डिंग कम और ज़्यादा समय के लिए कम और ज़्यादा अमाउंट का लोन मिलता है। यदि आपकी उम्र चौहत्तर साल से लेकर छिहत्तर साल के बीच में है तो आपको यहाँ से साढ़े सात लाख रुपए का लोन दो साल के लिए मिलने वाला है। अब हम साथियों फैमिली पेंशनर्स के लिए बात कर लेते हैं कि उनको कितने रुपए का लोन मिलेगा। साथियों, यदि आप फैमिली पेंशनर्स हैं और आपकी उम्र बहत्तर साल से कम है तो आपको पाँच लाख रुपए का लोन पाँच साल के समय के लिए मिलने वाला है। और यदि आपकी उम्र बहत्तर साल से लेकर चौहत्तर साल के बीच में है तो आपको यहाँ से साढ़े चार लाख रुपए का लोन अड़तालीस महीने के लिए मिलेगा।
यदि आपकी उम्र चौहत्तर वर्ष से लेकर छिहत्तर वर्ष के बीच में है तो आपको यहाँ से ढाई लाख रुपए का लोन दो साल के लिए मिलने वाला है। तो साथियों, SBI पेंशन लोन योजना के तहत केंद्र और राज्य सरकार के सरकारी रिटायरमेंट कर्मचारियों के लिए उसकी एज के अकॉर्डिंग यहाँ पे लोन की जो अमाउंट है वो डिसाइड की गई है। जैसे कि आपने अभी इस स्लैब में चेक किया है कि किस उम्र के साथी को यहाँ पे कितने रुपए का लोन मिलने वाला है।
ज़्यादा जानकारी के लिए आप कस्टमर केयर से भी बात कर सकते हैं और यहाँ पे आपको कस्टमर केयर का नंबर भी दिया जाता है। आप 1811 22 11 नंबर पर भी कांटेक्ट कर सकते हैं। ज़्यादा जानकारी के लिए आप इस कस्टमर केयर के नंबर से बात कर सकते हैं और वहां से आप SBI पेंशन लोन योजना के तहत आपको जो लोन मिलने वाला है उसके बारे में जानकारी ले सकते हैं।
यदि आपको किसी भी प्रकार का कोई भी सवाल या जवाब है तो आप हमसे इस वीडियो के माध्यम से कमेंट करके यहाँ से जानकारी भी ले सकते हैं। हमारे द्वारा दी गई जानकारी आपको कैसी लगी, आप हमें लाइक, शेयर और कमेंट के माध्यम से ज़रूर बताएं। धन्यवाद दोस्तों।